Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Design. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग 30 size Blouse ki silai सीखने वाले हैं। हम लोगों ने इस ब्लाउज़ की कटिंग पहले देख लिया है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, हमारे ही चैनल पर अपलोड है। तो देखो, सबसे पहले हमने जैसे कट किया था तो यहाँ पर हम सबसे पहले अपने फ्रंट पार्ट ले लेते हैं, बाकी के सारे पार्ट साइड में रखेंगे। अब फ्रंट पार्ट लेने के बाद यहाँ पर हम एक एक पार्ट सबसे पहले कंप्लीट करेंगे। तो जो जो सबसे नीचे की साइड हमारा टक्स है, टक्स को हम इस तरह से यहाँ पर पकड़ेंगे और पकड़ने के बाद नीचे वाले टक्स पे हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो तिरछे में हमें यहाँ सिलाई लगानी होती है, सिर्फ जितने में निशान लगा होता है। अब यहाँ पर हर टक्स पे डबल सिलाई ज़रूर लगा लेंगे। तो यहाँ पर हमारे बाकी के बचे हुए टक्स पर भी सिलाई लगा लेते हैं। तो इस तरह से हमारे चारों टक्स लग के कंप्लीट हो गए हैं, देख सकते हो आप। अब ये टक्स लगाने के बाद यहाँ पर हमें अपनी बेल्ट जोड़नी होगी। तो जैसे हमने गोलाई पे बेल्ट कट किया था, सेम वैसे ही गोलाई पे हमें अपनी बेल्ट जोड़नी है। तो बस इस तरह से मिलाते हुए यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे में हम सिलाई लगा देंगे। तो अच्छे से यहाँ पर पूरे में क्लियर तरीके से सिलाई लगा लेना है। अब इसके बाद इसको हम ऊपर पूरा ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद जो हमारा मार्जिन है उसको हम नीचे की साइड को रखेंगे, यानी कि बेल्ट की साइड को, और बस यहाँ पर हम ऊपर से बिल्कुल सिलाई लगा देंगे इस तरह से। अब ये सिलाई लगाने के बाद आगे से हम कपड़े को ऐसे कट कर देंगे, जो भी एक्स्ट्रा निकला हुआ होगा कोना। एक पार्ट हमने इस तरह से कंप्लीट कर लिया है, सेम ऐसे ही दूसरा वाला पार्ट भी हमें कंप्लीट कर लेना है। तो हमने दोनों पार्ट सेम तरीके से कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ पर अपने हुक पट्टी और आई पट्टी लगाएंगे। तो ये हमारी बटन वाला ब्लाउज़ है, तो इसके लिए हमको अपना घटवा पट्टी घटवा पट्टी हमको इधर साइड लगाना है और बढ़वा पट्टी उधर साइड। तो सबसे पहले हम अपना घटवा पट्टी देख लेते हैं। तो इसके लिए देखो, ये घटवा पट्टी क्या होता है, बटन होल वाली पट्टी हम लगा रहे हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमने इस तरह से एक पैर का मार्जिन लेते हुए आगे से बिल्कुल सिलाई लगा दिया है। जो भी एक्स्ट्रा पट्टी थी उसे हमने कट कर दिया है। अब हम मार्जिन को हम पट्टी की साइड को फोल्ड करते हुए ऊपर से सिलाई लगा देंगे इस तरह से। इसके बाद इसको हम अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे, हाथ से प्रेस करेंगे, फिर से अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड कर देंगे और हाथ से प्रेस कर देंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पर ऊपर से बड़ी बखिया पर सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर पूरी सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब इतना करने के बाद अब हम यहाँ पर अपनी आई पट्टी यानी कि बटन पट्टी लगाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, आगे की साइड से इस तरह से बिल्कुल एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाना है, एक्स्ट्रा पट्टी कट कर देना है और बस इसको पूरा ओपन कर लेंगे। ये सिलाई लगाने के बाद जो हमारा मार्जिन है इसको हम पट्टी की साइड को केवल हाथ से ऐसे प्रेस करते हुए फोल्ड कर देंगे। इसके बाद आगे से ऐसे फोल्ड करेंगे, थोड़ा सा कपड़ा, ज़्यादा नहीं फोल्ड करेंगे। फिर से इसको अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे। ये पट्टी हम कम से कम एक इंच की लगभग बाहर की साइड को निकाल के रखते हैं, ठीक है। लेकिन ये हमारा पतला या मतलब कम हैवी साइज़ है तो यहाँ पर थोड़ा सा कम भी चल जाएगा, लेकिन वरना एक इंच की पट्टी ज़रूर निकालिएगा यहाँ पर। तो ये हमारी हुक पट्टी, आई पट्टी मतलब बटन पट्टी और बटन होल पट्टी कंप्लीट हो गई है। अब हम इनको इस तरह से रखेंगे बटन होल पट्टी को बटन पट्टी के ऊपर और बस इस तरह से पिन से यहाँ पर सिक्योर कर देंगे। अगर आपके पास पिन नहीं है तो बड़ी बखिया से सिलाई लगा लीजिएगा, जिससे कि बाकी का ब्लाउज़ बनाने में आसानी रहेगी। अब हमने ले लिया है अपना बैक पार्ट, तो बैक पार्ट को इस तरह से लेंगे। लेने के बाद यहाँ पर बस सबसे पहले हमें अपने जो हमने डॉट के निशान लगाया था उनको सिलाई लगा के कंप्लीट करेंगे। तो जैसे हमने टक्स पर सिलाई डबल लगाई है, सेम वैसे ही डबल सिलाई यहाँ पर भी लगा लेंगे। तो सेम तरीके से हमें दोनों अपने डॉट कंप्लीट कर लेना है। तो ये हमारे दोनों डॉट कंप्लीट हो गए हैं। अब हम इसको इस तरह से रखेंगे, जो हमारा सीधा साइड ऊपर की साइड को, उल्टा साइड नीचे की साइड को, जो हमने फ्रंट पार्ट तैयार करके रखा है उसको ले लेंगे। इस तरह से रखेंगे, सीधा में सीधा दोनों का अंदर को मिलाएंगे और उल्टा साइड बाहर की साइड को रखेंगे। बस यहाँ पर हम इनके शोल्डर जोड़ लेंगे अच्छे से बराबर से मिलाते हुए, हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए यहाँ पर ऊपर की साइड हाफ इंच कपड़ा छोड़ते हुए सिलाई लगा देंगे। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया। सेम ऐसे ही दूसरा वाला शोल्डर भी जोड़ लेंगे। तो इस तरह से ये हमने दोनों शोल्डर जोड़ दिया है। अब इसके बाद इसको अच्छे से बराबर से रखेंगे, सीने का नाप डालेंगे और कमर का नाप डालेंगे। तो जितना जैसे कि हमारा सीना है तीस साइज़ का ब्लाउज़ बना रहे हैं तो पंद्रह इंच आएगा, इसका आधा करेंगे और यहाँ पर पंद्रह इंच पर निशान लगा लेंगे, पंद्रह इंच, ठीक है। इस तरह से ये हमने पंद्रह इंच पर निशान लगाया। नीचे की साइड हमारी कमर जितनी है, तो कमर है हमारी अट्ठाईस इंच की, तो अट्ठाईस को हम दो मतलब दो से डिवाइड करेंगे तो चौदह आएगा। चौदह इंच पर हमने यहाँ पर लिया और ऊपर से नीचे तक इस तरह से लाइन मिला लेनी है। सेम ऐसे ही दूसरे साइड भी लाइन मिला लेंगे जिसके ऊपर हमको सिलाई लगानी होगी। तो अब इस तरह से निशान लगाने के बाद इसी के ऊपर हम सिलाई लगा लेते हैं अच्छे से। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया। सेम ऐसे ही दूसरे साइड भी सिलाई लगा लेंगे। तो देखो यहाँ पर अभी तो मैंने सिंगल सिलाई लगाई है, लेकिन डबल सिलाई ज़रूर लगा दीजिएगा। अब इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर हम कपड़े को बराबर से कट करेंगे। अंदर की साइड को कटे हुए कपड़े को अच्छे से फोल्ड करके ऊपर से सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से ये अच्छी सी फिनिशिंग आ जाएगी, धागे वगैरह नहीं निकलेंगे। सेम तरीके से दोनों साइड हमने फोल्ड करके अच्छे से सिलाई लगा दिया है। अब हम यहाँ पर स्लीव्स लगाएंगे। तो स्लीव्स लगाने के लिए हमको स्लीव्स पहले तैयार करनी होगी। तो इस तरह से ये हमने अपनी ले लिया है स्लीव्स और यहाँ पर जो हमने बॉर्डर कट करके रखा था तो उसको ले लेंगे और इसको हम इस तरह से रखेंगे। स्लीव्स को हम सीधे साइड, मतलब जो हमारा स्लीव्स रखा हुआ है वो उल्टा साइड ऊपर की साइड को है और उसी के ऊपर हम इस तरह से सीधा साइड नीचे की साइड को मिलाते हुए एक पैर का मार्जिन लेते हुए बॉर्डर को सिलाई लगा लेंगे। अब हम इसको ऐसे पूरा ओपन करेंगे, जो हमारा मार्जिन है उसको हम स्लीव्स की तरफ को फोल्ड करते हुए आगे से सिलाई लगा लेंगे ऊपर से। अब ऐसे सिलाई लगाने के बाद इसको अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे, इस तरह से बिल्कुल आगे से सेंटर से सिलाई लगा देंगे।
अब ये सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर हम इस तरह से आगे की साइड को ऐसे अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हम ऊपर से सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है। इसके बाद इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हमको आगे की साइड बॉटम का नाप डालना है। तो जो भी आपका बॉटम का नाप हो, यहाँ पर मैंने साढ़े पाँच इंच लिया हुआ है, यानी कि ये हमारे क्लाइंट का जो भी नाप था वो हमने डाला हुआ है। और बस इस तरह से यहाँ पर हमको थोड़ा सा तिरछे में लाइन ड्रॉ करनी है और उसी तरह से सिलाई लगा देनी है, ठीक है। हाफ इंच मार्जिन ज़रूर छोड़ेंगे कोने के साइड में। और इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको पूरा ओपन कर लेंगे इस तरह से। तो इस तरह से ये हमने इसको सीधा कर लिया है। सेम ऐसे ही दूसरी वाली स्लीव्स भी हम तैयार कर लेंगे। तो ये हमने दोनों स्लीव्स तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ पर अपना स्लीव्स लगाएंगे अपने ब्लाउज़ में। तो इस तरह से ये हमने ले लिया है जो हमने ब्लाउज़ तैयार करके रखा हुआ है। सबसे पहले हम पता करेंगे कौन सी स्लीव्स किधर की है। तो जो ऊपर की साइड हम डाउन करते हैं ना हाफ इंच, तो उसे ऊपर की साइड को रखना है और दोनों का, और सिलाई नीचे की साइड को रखनी है। और इस तरह से पता चलेगा कि ये स्लीव्स हमारी इधर की है, ठीक है। अब इतना करने के बाद ये स्लीव्स को हम इस तरह से अपने आर्म होल के अंदर ऐसे डालेंगे। इस तरह से अच्छे से बराबर से दोनों को मिलाएंगे। मिला के देखेंगे कि हमारे दोनों कपड़े बराबर हैं या नहीं, मतलब कि जो गोलाई है स्लीव्स की और आर्म होल की दोनों की गोलाई बराबर आ रही है या नहीं आ रही है। इस तरह से गोलाई पर हमें सिलाई भी लगानी है। तो बस ऐसे ही गोलाई से हम नाप लेते हैं और इसी तरह से हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे गोलाई पे सिलाई लगा लेंगे। तो इसकी गोलाई बिल्कुल बराबर है। अगर थोड़ी बहुत कम ज़्यादा हो रही है तो आप जो भी ज़्यादा हो रही है वहाँ पर हल्का सा सिलाई लगा सकते हो बराबर करने के लिए, ठीक है। अब हम यहाँ पर पूरे में सिलाई लगा लेंगे हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए। जो हमारा मार्जिन होगा उसको हम अंदर के साइड को अच्छे से फोल्ड करते हुए तीरा बना के हम वहाँ पर सिलाई लगाते हैं, जो कोना होता है हमारा। तो देखो यहाँ पर हमने सिलाई लगा लिया है। ये जो हमारा मार्जिन है ना फ्रंट पार्ट का, इसको हमने मतलब ब्लाउज़ वाला उसको हमने फ्रंट पार्ट की साइड को तीरा बना के फोल्ड किया है और ब्लाउज़ वाला वो स्लीव्स वाला उसके अपोजिट साइड। तो इस तरह से ये हमारी स्लीव्स बनके तैयार हो गई है, आप देख सकते हो। सेम इसी तरह से अब हम दूसरी वाली स्लीव्स भी लगा के तैयार कर लेते हैं। तो ये दोनों स्लीव्स हमारी तैयार हो चुकी हैं। अब इसके बाद हमारा यहाँ पर जो हमारे पिन हमने लगा के रखा था उनको हम निकाल देंगे। निकालने के बाद नीचे की साइड हमें बॉटम फोल्ड करना होगा। तो इसके लिए देखो हम यहाँ पर अलग से पट्टी भी आप ले सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर डायरेक्ट फोल्ड कर रही हूँ। तो अगर आप अलग से पट्टी लोगे तो यहाँ पर जो हमारा बॉर्डर है वो पूरा अंदर के साइड को फोल्ड नहीं होगा, थोड़ा सा मतलब पूरी फिनिशिंग के साथ में रहेगा, लेकिन यहाँ पर बॉर्डर थोड़ा सा मतलब अंदर के साइड चला जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरी क्लाइंट का ही जिनका है उन्होंने ऐसा बोला हुआ है। तो चलो कोई नहीं, मैंने यहाँ पर इस तरह से अंदर की साइड को फोल्ड कर दिया है बॉटम। अब हम यहाँ पर गला बनाएंगे। तो गला बनाने के लिए यहाँ पर हमने जो औरेब पट्टियाँ चार कट की थी उनको सबसे पहले हमें जोड़ना है। तो इसी तरह से औरेब में ही जोड़ेंगे, इनको हम सीधा नहीं करेंगे। इस तरह से इसको हमने पकड़ा, पकड़ने के बाद आगे की साइड से बिल्कुल सिलाई लगा देनी है। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया है। सेम ऐसे ही इस तरह से जितनी भी पट्टियाँ हैं हम सारी पट्टियाँ जोड़ लेंगे। तो अगर पट्टी बराबर मतलब सिलाई लगाने की उसमें नहीं है तो उसी तरह से और में ही हम इनको सीधी कर लेंगे और इस तरह से जोड़ लेंगे। तो ये हमने चारों पट्टी जोड़ लिया हुआ है। अब हम अपने ब्लाउज़ को पूरा गले को ऐसे ओपन करके रखेंगे। रखने के बाद जो हमारा पट्टी है उसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे डबल फोल्ड में। ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम क्या करेंगे, आगे की साइड से अगर मतलब पट्टी को बराबर करेंगे, इस तरह से हमने बराबर कर दिया। बराबर करने के बाद आगे की साइड से ऐसे फोल्ड करेंगे अंदर की तरफ को। फोल्ड करने के बाद फिर से इसको हम इस तरह से डबल फोल्ड लेंगे, इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। और अब फोल्ड करने के बाद अब हम इनको इस तरह से गले के पास बिल्कुल आगे से सेंटर से रखेंगे और यहाँ पर ए, बिल्कुल एक पैर का मार्जिन लेते हुए यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। तो पूरे ही गले पे हम अपने इस पट्टी को जोड़ देंगे और आगे की साइड से जो भी एक्स्ट्रा पट्टी होगी उसे कट करके निकाल देंगे। इसके बाद जो भी मतलब जहाँ पे हमारा जॉइंट लगा हुआ था वहाँ मोटा कपड़ा हो तो उसे कट करके अच्छे से निकाल देना है। अब हम यहाँ पर पाइपिंग बनाएंगे। जो मार्जिन है उसको हम ऊपर की साइड पट्टी के साइड को फोल्ड करेंगे और यहाँ पर अच्छे से फिनिशिंग के साथ में यहाँ पर हमको रोल बनाना है इस तरह से। और यहाँ पर हम ऊपर से सिलाई लगाते हुए सिलाई लगा लेंगे, मतलब कि ऊपर से सिलाई लगा लेंगे इसमें। तो जो सिलाई लगाएंगे उसको हम ना ही अपने ब्लाउज़ वाले कपड़े पे लगाएंगे और ना ही अपने पाइपिंग के ऊपर चलाएंगे। सिलाई को हमने जो अभी सिलाई लगाया उसी सिलाई के ऊपर सिलाई चलनी चाहिए, इससे हमारी पाइपिंग बहुत ही अच्छी आती है। इस तरह से ये हमने यहाँ पर पूरी सिलाई लगा लिया है पाइपिंग में। तो इस तरह से ये हमारी पूरी पाइपिंग बनके रेडी हो गई है। तो ये हमारा पूरा ब्लाउज़ बनके तैयार हो गया है। I hope आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा। जहाँ पे भी समझ में नहीं आया है आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।